हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में हम बात करेंगे IERT Allahabad admission online form 2022 कैसे फिल करें, step by step, important date, application fee, eligibility और डिटेल इस वीडियो में हम बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। Institute of engineer and rural technology IERT Prayagraj. सबसे पहले हम इम्पोर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं। एप्लीकेशन स्टार्ट 2 अप्रैल 2022 से आपके एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए। Last date for apply online की 31 मई 2022 है। लास्ट डेट फी पेमेंट की 31 मई 2022 है। Exam date 21, 22, 23 जून 2022 है। Application fee general, OBC, EWS candidate के लिए 1350 है। SC ST candidate के लिए 1350 है। Pay the fee through the debit card, credit card, net banking के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद हम प्रोग्राम यानी कोर्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे एलिजिबिलिटी दे दी, एलिजिबिलिटी आप चेक कर सकते हैं। इंजीनियर टेक्नोलॉजी डिप्लोमा 3 ईयर का होगा जिसमें 6 सेमेस्टर होंगे। आपकी eligibility class 10 high school pass होना चाहिए with science, math and compulsory है सब्जेक्ट। और एज लिमिटेड जो है मिनिमम 14 ईयर होनी चाहिए। आपकी एज जो काउंट होगी 1 जुलाई 2020 से होगी। मैनेजमेंट डिप्लोमा 2 ईयर का होगा, 4 सेमेस्टर होंगे। 10+2 intermediate exam with English and Hindi compulsory है। 10+2 हाई स्कूल लेवल आपने किया होना चाहिए। Post diploma in computer application 3 semester का होगा। Diploma in any semester with physics and math subject जो है कंपलसरी है। 10+2 इंटरमीडिएट आपने किया होना चाहिए। फॉर्म भरने के लिए आपको IERT की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, वहां से जाके आप डायरेक्ट क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह की स्क्रीन विजिबल हो जाएगी। इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन, अगर आपको इंजीनियर टेक्नोलॉजी डिप्लोमा में फॉर्म फिल करना तो इस लिंक पे क्लिक करना होगा। अगर आपको 2 year semester management diploma entrance examination 2022 इसमें फॉर्म फिल करना तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन लिंक दिया हुआ है, इन पे क्लिक करना होगा। जिस कोर्स में भी आपको फॉर्म फिल करना है उस लिंक पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह की स्क्रीन विजिबल हो जाएगी। इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन, यहाँ से इंस्ट्रक्शन रीड कर सकते हैं। सिंपली आपको एक्सेप्ट प्रोसेस पे क्लिक करना है। जैसे ही आपने एक्सेप्ट प्रोसेस पे क्लिक किया आपके सामने इस तरह की स्क्रीन विजिबल हो जाएगी। पर्सनल डिटेल, यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल फिल करनी है। सबसे पहले यहाँ पे आपका कोर्स आ गया, आप किस कोर्स में अप्लाई कर रहे हैं। 2 year 4 semester management diploma में आप अप्लाई कर रहे हैं।
यहाँ पे सबसे पहले आपको एप्लीकेशन नेम फिल करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको फादर नेम फिल करना है, यहाँ पे आपको मदर नेम फिल करना है, यहाँ पे आपको अपने जेंडर सेलेक्ट करना है। अगर आप मेल है तो मेल पे क्लिक करिए, अगर आप फीमेल है तो फीमेल पे क्लिक करिए। इसके बाद यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है। जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है, जहाँ की आप रहने वाले हैं। अगर आप इंडिया से फॉर्म फिल कर रहे हो तो इंडिया सेलेक्ट करिए, नहीं तो अदर पे सिलेक्ट कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर फिल करना है, जो आपका मोबाइल नंबर है यहाँ पे फिल कर दीजिए। इसके बाद इफ़ आप पेरेंट्स एम्प्लॉय आपके फादर्स क्या करते हैं वो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट है तो वो सिलेक्ट कर लीजिए, या फिर यूपी गवर्नमेंट में आपके फादर्स काम करते हैं वो सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आपके फादर्स जो है not government है तो इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद पेरेंट्स डोमिसाइल स्टेट आपको सिलेक्ट करना है। अगर यूपी के रहने वाले हैं तो यूपी सिलेक्ट करिए, अगर अदर स्टेट के रहने वाले हैं तो अदर स्टेट पे सिलेक्ट कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको कैटेगरी सिलेक्ट करनी है, जो सी आपकी कैटेगरी है वो कैटेगरी सिलेक्ट कर लीजिए। सब कैटेगरी यहाँ पर आपको सिलेक्ट करनी है। इसके बाद आपको एग्जामिनेशन सेंटर सिटी नेम आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको आइडेंटिटी टाइप सिलेक्ट करनी है। जो आपने आइडेंटिटी टाइप सिलेक्ट करी है उसका यहाँ पे नंबर फिल करना है। जैसे आपने आधार नंबर सिलेक्ट किया तो आपको आधार नंबर फिल करना होगा। इसके बाद आपको क्वालिफाई एग्जामिनेशन डिटेल फिल करनी है। सबसे पहले आपको एग्जामिनेशन डिटेल फिल करनी है। एनी एक्सट्रीम यहाँ पे आपको board and university name fill करना है। जो भी आपका बोर्ड है या यूनिवर्सिटी है उसका नेम फिल कर सकते हैं। इसके बाद आपने इंटरमीडिएट यानी 12th class कौन से ईयर में किया है वो ईयर आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे परसेंटेज फिल करनी है, आपकी कितनी परसेंटेज है वो यहाँ पे फिल कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको रिजल्ट मोड सेलेक्ट करना है। अगर आपका रिजल्ट अपीयरिंग में है तो अपीयरिंग पे सिलेक्ट करिए, अगर आप पास कर चुके हैं तो पास पे क्लिक करिए। इसके बाद आपको यहाँ पे मेलिंग एड्रेस फिल करना है। Mailing address corresponding address fill जहाँ जहाँ पे आप रह रहे हैं वो आपको यहाँ पे एड्रेस फिल करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको एड्रेस फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, जहाँ पे आप रह रहे हो वो स्टेट सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट फिल करना है, जो आपका डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको पिन कोड फिल करना है, जो आपका पिन कोड नंबर है वो फिल कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको परमानेंट एड्रेस फिल करना है, जो आपका परमानेंट एड्रेस है इसी तरीके से आप परमानेंट एड्रेस फिल कर दीजिए। अगर आपके दोनों एड्रेस सेम है तो इस बॉक्स पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद सिंपली नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको अपनी ईमेल एड्रेस फिल करनी है, यहाँ पे आपको अपनी ईमेल एड्रेस कंफर्म करनी है। इसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड बनाना है, यहाँ पे आपको पासवर्ड जो है कंफर्म करना है। पासवर्ड में जो है एक अल्फ़ाबेट होना चाहिए, एक न्यूमेरिकल वैल्यू होनी चाहिए। उसके बाद @ के बाद अपना नाम भी लिख सकते हैं। इस तरीके का आप पासवर्ड बना सकते हैं।
डिटेल फिल करने के बाद उसके बाद आई here by declare पे क्लिक करना है, I not a robot पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। अगर आप अपने पासवर्ड को सेव करना चाहते हैं तो सेव पे क्लिक कर दीजिए, नहीं तो नेवर पे क्लिक कर दीजिए। आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया है और आपकी रजिस्ट्रेशन जो है आपके मोबाइल नंबर पे और ईमेल पे सेंड कर दिया गया है। तो आपके रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड जो है सेंड कर दिया जाता है। जो आपने पासवर्ड रखा है आपके मोबाइल नंबर पर और ईमेल पे सेंड कर दिया जाता है। आपको सिंपली बैक आना है दोबारा से ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे लिखा है अकाउंट लॉगिन। सिंपली आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है। जो आपको रजिस्ट्रेशन आईडी भेजी है या ईमेल आईडी या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको सेंड किया यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड फिल करना है, लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आपने लॉगिन पे क्लिक किया आपके सामने इस तरह की स्क्रीन विजिबल हो जाएगी। आपको 5 स्टेप में जो है फॉर्म कंप्लीट करना है। स्टेप फर्स्ट में आपको रजिस्ट्रेशन अपडेशन, आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो एक्टिवेट हो गया है। सिंपली आपको लिंक पे इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आप अपना रजिस्ट्रेशन चेक कर सकते हैं, कोई भी मिस्टेक है तो एडिट भी कर सकते हैं। अगर अपडेट करना है तो अपडेट पे क्लिक कर दीजिए, नहीं तो आपको सिंपली ऊपर आना है, बैक टू डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको फी स्टेटस यानी अपनी फ़ी कटानी है, इस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे आप लिंक पे क्लिक करोगे आपकी फ़ी एप्लीकेशन की एक रसीद आ जाएगी। फ़ी जो आपकी पेंडिंग में अभी, रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे आपको नेम दे दिया, डिटेल दे दी है। इसके बाद पे नाउ पे क्लिक करना होगा आपको। जैसे ही आपने पे नाउ पे क्लिक किया आपके सामने इस तरह की डिटेल ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको मेथड सेलेक्ट करना है, जिस मेथड से आप बैलेंस कटाना चाहते हो वो मेथड सेलेक्ट कर लीजिए। अगर डेबिट कार्ड से बैलेंस कटाना चाहते हो तो डेबिट कार्ड सेलेक्ट करिए, अगर आप क्रेडिट कार्ड से बैलेंस कटाना चाहते हो तो क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट कर लीजिए। आप जिस मेथड से बैलेंस कटाना चाहते हो मेथड सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद जो आपने मेथड सेलेक्ट किया है, जैसे हमने डेबिट कार्ड सेलेक्ट किया, उसका यहाँ पे कार्ड नंबर फिल करना होगा। यहाँ पे कार्ड पे जो होल्डर नेम होता है वो फिल करना होगा। इसके बाद कार्ड पे एक्सपायर डेट होती है वो यहाँ पे फिल करनी होती है। कार्ड के पीछे 3 नंबर का CVV होता है वो फिल करना होता है। उसके बाद पे नाउ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आपका पेमेंट कट जाएगा उसके बाद आपको स्टेप थर्ड जो है कंप्लीट करना होगा। जब तक आप फी पेमेंट नहीं कटाओगे स्टेप थर्ड कंप्लीट नहीं कर पाओगे। पहले आपको फी पेमेंट कटाना होगा, उसके बाद ही आप स्टेप थर्ड में जा पाओगे। जैसे आपका फी पेमेंट स्टेटस कंप्लीट हो जाएगा और फी आप कटा दोगे, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने, फोटो अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है, थंबनेल अपलोड करना है। जैसे आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर लोगे उसके बाद आपको प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लेना है। एक फॉर्म कंप्लीट होकर आएगा एप्लीकेशन फॉर्म, उसे आप डाउनलोड कर लेना है। आपका फॉर्म जो है कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपका एडमिट कार्ड अभी अवेलेबल सून है। इससे रिलेटिव आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो के अपडेट मिलते रहे। Thank you.